Arth Parkash देखने वाले तमाम भाइयों बहनों को डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाइयों बहनों, जैसे हम सब आपको दिखा रहे हैं पिछले हफ्तों से हरियाणा के अंदर कर्मचारी किस तरह से स्ट्राइक पर बैठे थे, चाहे डेंटल सर्जन हो, चाहे फार्मासिस्ट हो, चाहे अध्यापक हों, ये स्ट्राइक में इस तरह किस तरह से बैठे थे इसके बारे में दिखाया थे। आज पंजाब के अंदर भी वही हाल है। अगर हम देखा जाए कि मुलाजम कर्मचारी, अगर आप सेक्रेटरीट की बिल्डिंग देख रहे होंगे, ये सारी ये सेक्रेटरीट की बिल्डिंग को अगर हम ये कहें कि ये एक गाड़ी है, उस गाड़ी में इंजन होता है और इंजन में जो इंजन ऑयल होता है वो सरकारी कर्मचारी होते हैं। वो कर्मचारी जो अपने ज़िंदगी भर मेहनत से काम करते हैं और रिटायरमेंट टाइम में उनको कुछ पूंजी मिलती है, उसमें पूरी ज़िंदगी निकाल देते हैं। और उनकी दिक कोई भी सरकारी कर्मचारी, चाहे हरियाणा का हो, चाहे पंजाब का हो, चाहे नेशनल का हो, अपनी मर्जी से स्ट्राइक नहीं करता। वो किन परिस्थितियों में स्ट्राइक करते हैं, उनको स्ट्राइक करने के लिए कौन मजबूर करता है, उसमें सरकार का क्या योगदान होता है, अधिकारियों का क्या योगदान होता है। जबकि ये भी कहा जाता है कि ये कर्मचारी वो कर्मचारी हैं कि अगर कोई बाऊ ये लिख दे, सुप्रिटेंडेंट ये लिख दे फाइल के अंदर कि कानून के तहत ये काम नहीं हो सकता, वो काम चीफ सेक्रेटरी भी नहीं करवा सकते। इनकी वो पावर होती है। और आज हमारे बीच में साझा मुलाजिम मंच पंजाब जॉइंट एक्शन कमेटी पंजाब सिविल सेक्रेटरिएट के प्रधान सुखचैन सिंह खैरा जी हैं। खैरा साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद पहले। और हमें ये बताइए कि मुलाजम स्ट्राइक क्यों करता है, कौन सी परिस्थितियां होती हैं, आप इसके बारे में पहले हमें बताइए।
कोई भी जो चीज़ कोई करता है समाज में, गवर्नमेंट के एंटी जो हम कर रहे हैं, तो इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती है, इसीलिए आदमी आगे आकर स्ट्राइक में जहाँ कोई भी प्रोटेस्ट करता है। अब चक्कर क्या हो रहा है कि सरकार एक पुरा, पुराने सिस्टम के तहत चल रही है, वो जो डेवलपमेंट वर्क होना चाहिए वो कर नहीं रही, और जो भी किसी तरह की कोई सरकार को प्रॉब्लम आती है उसका जो अ, कहते हैं कि किसी भी तरह का कारण है वो मुलाजमों बना देते भी जो मुलाजमों के कारण हुआ है। अब पंजाब में देखिए नए कर्मचारी आए हैं 2004 के बाद, तो उनको पुरानी पेंशन स्कीम नहीं दी जा रही। जो नई पेंशन है उसमें जो है उनको कुछ भी नहीं मिलता रिटायरमेंट के बाद, उनका जो बुढ़ापा है वो सुरक्षित नहीं है। जबकि देखा जाए अब हमारे कुछ ऐसे पॉलिटिकल लीडर हैं जिनको सात सात पेंशन्स मिल रही हैं। अब जे अगर इंडिया में रह रहे हैं तो दो कानून क्यों हैं, एक को एक भी पेंशन नहीं और एक को सात पेंशन। अब इसके लिए एम्प्लॉय प्रोटेस्ट नहीं करेगा तो क्या करेगा?
आपकी कौन जो स्ट्राइकें हो रही हैं, जो हमने हरियाणा में भी देखा, पंजाब में भी आपने स्ट्राइक होनी है परसों आपने जैसे बताया है, तो वो स्ट्राइक के जैसे वो कहते हैं हमें एसीपी नहीं मिलती, मेन मुद्दे क्या हैं आपके स्ट्राइक के?
उसमें सबसे ज़्यादा बड़ा, जैसे मैंने कहा भाई पुरानी पेंशन स्कीम बहाल करने के लिए है। इसके अलावा हमारा सिक्स्थ पे कमीशन है जो हमें दस साल बाद मिलता है, वो बीस सौ सोलह में हमारा पेंडिंग हो चुका है। अब देखिए बीस उन्नीस आ गया, तीन साल हो चुके हैं, अभी तक इसका namo निशान ही नहीं है भी कब हमारा जो पे कमीशन है दिया जाएगा। अब कहते हैं कि एम्प्लॉय शोर मचाते हैं, तो एम्प्लॉय तो करेंगे ना, तीन साल हो गया। और इसके साथ साथ जो हमारा डीए है, डीए हमारी जो पे है उसका एक पार्ट है, तो हमारी जो पे, पे है वही पूरी नहीं दी जा रही, डीए नहीं दिया जा रहा, तो इसका मीनिंग यही हुआ कि हमारी पे नहीं दी जा रही। उसमें तीन जो है इंस्टॉलमेंट अभी जो है पेंडिंग है गवर्नमेंट की तरफ, और हमारा बहुत ज़्यादा जो डीए का एरियर है, जैसे सपोज करो हमें बीस सौ सतारह की दो किस्तें दे दी, उसका जो वो ड्यू थी वो बहुत पुरानी ड्यू थी, अब उनका एरियर बनता है, अभी तक वो देना था, दी तो भी।
आपने क्या इस बारे में बातचीत हुई है फाइनेंस मिनिस्टर से इस बारे में आपकी?
इसके संबंध में जो है हमने स्ट्राइक की थी जो पार्लियामेंट इलेक्शन से पहले, उसमें से उन्होंने सात जो डिमांड से मांग ली थी, उसके अनऑफिशियल अनरिटन कुछ डिमांड्स मानी गई जिसमें पे कमीशन, लेकिन जो रिटर्न में थी उनमें से भी जो है तीन डिमांड्स अभी तक मानी नहीं गई, जिसमें आउटसोर्स जो कर्मचारी उनको जो है पक्के करना है, जो पुरानी पेंशन के लिए कमेटी बनाई उसने अभी तक किया कुछ नहीं है, डीसीआरजी है जो प-, हमारे नए कर्मचारियों को दो हज़ार चार के बाद वालों को मिलनी, उसके लिए किया कोई किया नहीं है कुछ। इसके प्रोबेशन पीरियड जो दो साल का है रूलों के मुताबिक, वो तीन साल का कर दिया नए कर्मचारी, वो दो साल करना है, और उनको दो साल की जॉब का जो उनको फुल बेनिफिट मिलने थे फिनेंशियली वो नहीं दिए जाते, वो भी देने थे, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ।
अच्छा, एक बात और पूछना चाहता हूं कि अक्सर ये कहा जाता है कि कर्मचारियों के कारण, अधिकारियों की बात नहीं कर रहा मैं, कर्मचारियों के कारण फाइलें अटकाई जाती हैं, वो काम नहीं कर रहे, उनके ऊपर सारी बात गिरा दी जाती है। ये, ये इस बात में कहाँ तक सच्चाई है?
इसको बड़ी बारीकी से अगर टेक्निकली देखा जाए तो होता क्या है, पहली बात जितने हमारी पोस्ट हैं वो अभी पूरी फुल भरी नहीं है, बहुत सारी पोस्ट खाली पड़ी हैं। अब मान लो एक ब्रांच में एक असिस्टेंट,
एक बात आपसे मैं पूछना चाहता हूं, आपने अभी कहा कि पोस्टें खाली हैं, तो जो आपकी स्थिति है कि इस स्थिति के अंदर पोस्टें खाली कह रहे हो, कौन बंदा आके बच्चा ज्वाइन करेगा? अगर वो आपको देखेगा यहाँ पर कोई ज्वाइन ही नहीं करेगा इस हिसाब से तो। जैसे आपने ज्वाइन करो, आप ही को नहीं सरकार तनख्वाह दे रही है, आप, आप तनख्वाहें नहीं मिल रही है, आपके जीपीएफ के जो पैसा है आपका अपना पैसा नहीं मिल रहा, आपकी एसीपी नहीं हो रही, तो पंजाब सरकार नए मुलाजिम कहाँ से लेकर आएगी जी? वहां पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगेगा।
इसमें कई बातें आती हैं, जो नए कर्मचारी हैं उनको लगता है कि गवर्नमेंट जॉब बहुत इजी है, वहाँ पे आदमी इंजॉय करता है, वहाँ पे वो सेफ है, उसका जो फ्यूचर है वो सेफ है। लेकिन ये बातें,
या हम ये कह सकते हैं कि शादी अच्छी जगह हो जाएगी।
हाँ, लेकिन जब वो जॉब में आता उसको असलियत तब समझ आती है जहाँ पे वर्कलोड बहुत ज़्यादा। ये मैंने बता रहा था कि जैसे अपने पास पीजीयूसी के करते जो लेटर्स आती है जिसको डील करना है एक असिस्टेंट ने, एक बाऊ ने, जब उसके पास आती है, सपोज करो एक दिन की बीस आ गई, जब उसको डायरी करने के बाद हमारे पास आ गई तो उसमें से अगर रूलों के हिसाब से सही सही उसको पुटअप करना है उच्च, अपने जो उच्च अधिकारी हैं, तो वो पाँच छः सात आठ कर लेगा, इससे ज़्यादा वो नहीं कर सकता, तो बाकी पेंडिंग नेक्स्ट डे फिर आ गई। अब स्टाफ की कमी के कारण कम पेंडिंग हो रहा है, अब वो कहो कि कर्मचारी नहीं कर रहा तो वो क्या करेगा। दूसरी बात यह है कि अब ऊपर उच्च अधिकारियों के पास चलेगी वो फाइल जो पीजीसी थी, वो क्या करते, उन्होंने ऑब्जेक्शन लगा दिया, फिर नीचे आ गया।
खैरा साहब, खैरा साहब, एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आपके बात बीच, सॉरी मैं बीच में काट रहा हूँ। जब भी कभी मांगे होती हैं, जैसे कल हरियाणा के कर्मचारी मिले थे अपने फाइनेंस सेक्रेटरी के साथ, तो उस विभाग का डायरेक्टर और ऑफिसर नहीं आता। कई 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 बार आपके साथ भी ऐसा कभी हुआ है? ये तो हो नहीं सकता कि अगर मेन मुद्दे जो कर्मचारियों के हैं वहां पर कर्मचारी संघ आकर बात कर रहा हो, उस, उस बात का डायरेक्टर, उस विभाग का डायरेक्टर और दूसरा विभाग का कोई अफसर आए ही ना। इसके बारे में आप क्या कहोगे? क्या अधिकारी खुद ही नहीं चाहते कि आपका कर्मचारियों का काम हो?
पंजाब हरियाणा की जो है इसमें सिमिलैरिटी यह है कि जो भी गवर्नमेंट आई है उनका कंट्रोल ही नहीं है, जो उनके नीचे जो उनके सबॉर्डिनेट ऑफिसर काम कर रहे हैं उनके ऊपर कंट्रोल नहीं है। एक मंत्री फ़ोन करता है कि हमारा फ़ोन उठाएगा, मैं आपका काम कह देता हूँ, और अफसर जो है, कई ऐसे अफसर है, सभी नहीं, वो उनका फ़ोन ही अटेंड नहीं करते, उनका प्रेशर ही नहीं है, उनके कहने ही में अफसरशाही नहीं आ रही है। एक कारण यही है, सभी नहीं, काफ़ी हद तक ये भी हो सकता है। दूसरी बात यह है कि अभी जो इंटरेस्ट नहीं लिया जा रहा कि स्टेट की डेवलपमेंट कैसे करनी है, उसके लिए जो फंड्स वगैरह कहाँ से क्रिएट करना है, जहाँ पे दोस्ती निभाई जा रही है। अब पंजाब की बात करूँ, जो खनन खनन है उसका जो उसके ऊपर कंट्रोल है वो माफिया का है, वो भी सरकार अपने अंडर ला ही नहीं रही, उससे जो रेवेन्यू आना था वो माफिया खा रहा है, स्टेट के खजाने में वो आनी है। ट्रांसपोर्ट है, जितने जो पॉलिटिकल लोग हैं इनकी ट्रांसपोर्ट है वो उसके फ़ायदा ले रहे हैं, और जो स्टेट की ट्रांसपोर्ट है वो घाटे में चल रही है। अब देख लो, हम कह वैसे स्टेट्स कह रही है हम नशे का विरोध करेंगे, लेकिन एक एक किलोमीटर में पाँच पाँच ठेके खोल दिए हैं, और वहाँ से इतनी ज़्यादा जो क्या कह रहे हैं शराब बिक रही है, और उसका रेवेन्यू कहाँ जा रहा है, फिर भी खाली का खाली खजाना, और उल्टा हमसे दो सौ रुपया डेवलपमेंट टैक्स ले लेते हैं खजाना खाली होने के कारण, लेकिन जा कहाँ रहा है?
नहीं, खजाना नहीं कि खजाना खाली होना कोई बड़ी ये बात कहना तो बड़ी बात नहीं है, लेकिन खजाना भरेगा कैसे इसके बारे में आपके फाइनेंस मिनिस्टर ने कभी बताया है? ये खजाना खाली कह देने से बात तो नहीं छुपेगी जी। बिल्कुल
यही बात हम कहते हैं, इसका जवाब उनके पास नहीं है। भी खजाना हम भी कहते हैं भी खजाना हमने थोड़ा भरना है, खजाना हाँ।
जबकि मल, जबकि मुलाजम तो अक्सर देखा गया है, मुलाजम मैक्सिमम टैक्स पे ही होते हैं, सोलह नंबर फार्म भरते हैं, टैक्स देते हैं। कोई भी मुलाजम ऐसा नहीं होगा हरियाणा, पंजाब, हिमाचल सेंटर के अंदर जो बिल्कुल भी टैक्स चोरी करता हो।
तो फ- जो मुलाजम टैक्स देते हैं, जो इसका मतलब ये है कि जो टैक्स देते हैं उनका ये गुनाह हो गया हिंदुस्तान के अंदर।
यही बात है, हमारे बार बार कहते हैं कि इनको बहुत सैलरी मिलती है, लेकिन उस सैलरी का पार्ट डेवलपमेंट के लिए हम अपने स्टेट, अपने देश को देते हैं। इससे अलावा हम और कई तरह के टैक्स देते हैं। डेवलपमेंट टैक्स जो है कौन दे रहा है, जरा इसकी देख देखो, कोई भी डेवलपमेंट टैक्स नहीं दे रहा, जबकि डेवलपमेंट टैक्स उनको देना है जो टैक्स पेयर हैं, लेकिन किसी से डेवलपमेंट टैक्स नहीं लिया जा रहा है। लिया किनसे जा रहा है? हम एम्प्लॉय से। और इसमें हमारी विल भी नहीं होती कि हमने देना है कि नहीं, वो तो ऑटोमेटिकली हमारी सैलरी से कट जाता है। जो इनकम टैक्स है या डेवलपमेंट टैक्स है, हम तो उसमें कुछ कर भी नहीं सकते। फिर भी हमें ही कोसा जाता है कि जो गलती है मुलाजिम की, जबकि ये सारा सिस्टम किया हुआ है हमारे पॉलिटिकल लोगों ने, किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा, टोटल पॉलिटिकल लोग हैं, उनकी जो है क्षमता नहीं है कि वो सिस्टम बदले, स्टेट का जो है उसको ऊपर लेके जाए, अपने देश को डेवलप करे। जितनी देर तक वो ऐसे लोग आगे नहीं आते उतनी देर हमारा देश ऐसे ही रहेगा, चाहे जो मर्जी करते रहो, जीएसटी लगा लो, चाहे उसके ऊपर आप कहते हैं कि वो उस नोटबंदी कर लो, चाहे पंजाब गवर्नमेंट जितने मर्जी और नए नए वादे कर ले भी हम ऐसे करेंगे, हम ऐसे करेंगे, कुछ नहीं होने वाला। जिनकी जितनी देर तक इनमें अंदर ताकत नहीं आती, जो मेंटली तौर पे प्रिपेयर नहीं होते और जो सेक्रीफाइस नहीं करते, जो सेक्रीफाइस लोग नहीं करते, जो आते हैं नोट बनाने के लिए, ये प्रोफेशन है अपनी फैमिली को सेट करने, अपने उद्योग सेट करने के लिए पॉलिटिक्स में आते हैं।
अब, अब मैं आपसे सब मुलाजमों से एक बात पूछना चाहता हूँ जी, दिल से, कि जब परिवार में, सभी परिवारों में एक तरीक को सैलरी सबको मि- आस होती है, बच्चों को आस होती है, जो अपना दूध वाला होता है उसको आस होती है, जैसे करियाने वाला हो उसको आस होती है कि सैलरी आएगी। जब एक तरीक को सैलरी नहीं आती, दस दस दिन निकल जाते हैं, महीना महीना निकल जाता है, उस समय बच्चों को आप कैसे फेस करते हो?
हमारे पास जहाँ पे आउटसोर्स के साथी हैं जो खड़े हुए हैं, इनमें से काफ़ी ज़्यादा आउटसोर्स वाले, उनको 10-15 तारीख से पहले सैलरी नहीं मिलती। वो बेचारे आके रोते हैं कि हमारे ठेकेदार को कहो हमें सैलरी नहीं मिल रही है। उनकी तनख्वाह कितनी मिलती है? दस हज़ार, और दस हज़ार भी दस तारीख के बाद मिल रही है। उन बेचारों का हाल देखो क्या होगा। उनके बच्चे जो कहते हैं कि हमने फीस जमा करानी है, हमें टीचर कह रही है आपको स्कूल से निकाल दिया जाएगा, हर महीने आपका यही हाल होता है, आप टाइम से जो फीस नहीं जमा, वो क्या करेंगे? वो जब वो करियाने से दुकान से क-, लेने जाते हैं, अपना राशन पानी लेने जाते हैं, तो वो कहते हैं कि नहीं आपका तो अभी पुराने नहीं, आप कहाँ से दें आपको। तो उन बेचारों के साथ क्या होती है। हमारे भी जो कर्मचारी है, जो पक्के कर्मचारी हैं, अब वो देखते हैं कि सात तारीख को तो इंस्टॉलमेंट जानी है, हाउस लोन लिया हुआ है, कार लोन लिया हुआ है, हाँ अगर हाँ अगर सैलरी नहीं आती तो हमारा जो लोन कैसे निकलेगा।
क्योंकि बैंक तो उसमें वो आपकी लगा देगा, पेनल्टी लगा देगा।
तो कई प्रॉब्लमें आती है मुलाजमों, क्योंकि जित-, जैसे जैसे जिसकी जितनी जितनी सैलरी होती है, जितना जितनी इनकम होती है, कोई भी इस देश का नागरिक हो, उसके खर्च उसी हिसाब से बन जाते हैं। लेकिन जब वो उसका सैलरी जहाँ उसका पार्ट जो उसकी सैलरी का जो नहीं मिलता, तो वो उसका जो घर का खर्च है वो डगमगा जाता है।
तो जैसे आपने ख- खैरा साहब ने बताया कि इनके मुलाज साझा मुलाजिम मंच जॉइंट एक्शन कमेटी सेक्रेटरीट की है, और ये, ये अकेला केवल स्ट्राइक ही नहीं करते, इन मुलाजमों की दिल की बात सुनिए कि ये एक ऐसे कार्य भी कर रहे हैं नशा के, नशे के विरोध में जाकर गांव-गांव जाके लोगों को जागरूक कर रहे हैं, ये भी ये संस्था कर रही है। खैरा साहब, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
हमने एक संस्था बना रखी है जिसका नाम है हसदा खेड़दा पंजाब वेलफेयर सोसाइटी। हमने पहले जब पुलवामा के चार शहीद हुए थे पंजाब के, उनको एक एक लाख लाख की वित्तीय सहायता की और एक नाटक खेला जिससे कि उनको सम्मानित किया गया। उसके बाद हम अब एक पंजाब में एक नई ड्राइव शुरू करने जा रहे हैं नशे के एंटी, जिसमें लोगों को जागरूक किया जाए और एक ऐसी स्कीम के तहत काम किया जाए कि नौजवानों को गेम्स के साथ लगाए। हम खुद सेवा के तहत जो है स्टेडियम बनाएंगे, नाटक करेंगे, नए नए गाने लिखवाएंगे और लोगों को जो खास करके नौजवान हमारे साथी हैं उनको नशे के एंटी करके उनको गेम्स के साथ लगा के पंजाब को एक जो है स्पोर्ट्स हब बनाएंगे। इसके अलावा हम जो है अब चल रही है एक ड्राइव, ग्रीन ड्राइव, जिसमें पेड़ वगैरह लगाए जा रहे हैं वातावरण को शुद्ध करने के लिए, वो भी जो है मुलाजिम हमारे यहाँ इकट्ठे होके जगह जगह ढूंढ के वहाँ पे पेड़ लगा रहे हैं। सो हर तरह का काम है जो मुलाजिमों की तरफ से किया जा रहा है ताकि जो हमारी स्टेट और हमारे देश की डेवलपमेंट हो सके।
अच्छा, एक बात और देखने में आई है फील्ड के अंदर जो बातें आ रही हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट से कि टीचर से क्लरिकल काम कराया जा रहा है। आपको नहीं लगता कि इस वक्त जो मुलाजम है पंजाब के वो मेंटली तौर पर और फाइनेंशियल तौर के ऊपर क्राइसिस के दौर पे गुजर रहे हैं?
वही कह रहा हूँ कि हमारा सिस्टम डगमगा चुका है, सिस्टम के तहत कुछ हो नहीं रहा। किसी जो किस पोस्ट किस काम के लिए बनी होती है उसको छोड़ के किसी और पोस्ट पे काम करवा दिया जाता है। अब एक बात सामने आई है कि हमारे जो ऑफिसर साहबान हैं उनको आउटसोर्स के तहत एक एक जो है सर्वेंट उनके घर के लिए दिया जा रहा है, पियन दिया जा रहा है। अब पूछे भी जो पंजाब गवर्नमेंट की वैकेंसी पीएन की खाली पड़ी है, सिक्सटी परसेंट के करीब खाली पड़ी है, वो कौन भरेगा? वो तो आप भर नहीं रहे। उल्टा जो है हमारे उच्च अधिकारी हैं उनको एक एक सर्वेंट और एक एक पीएन घर देने के लिए आप प्रपोजल चला रहे हो, कितनी सही है? फिर खजाना खाली करने की बात कर रहे हो भी खजाना खाली है, तो उनके लिए उसी खजाने से पैसे कहाँ से आएंगे? और जो डीए दिया जाता है उनको दे दिया जाता है। हमारी तरफ हमारे भी जो जब हमारी बारी आती है तब क्यों खजाना खाली हो जाता है? जब अपनी सैलरी बढ़ा लेते हैं, अपनी गाड़ियाँ खरीद लेते हैं, अपने ऑफिस जो है रेनोवेट करवा लेते हैं जब पॉलिटिकल लोग और सरकारें, तब खजाना खाली क्यों नहीं होता?
जैसे प्यारे भाइयों बहनों, आपने एक चीज़ देखी, खैरा साहब ने कहा है जब एक तारीख को पैसा नहीं आता तो मुलाजिम का क्या हाल होता है, वो कौन सी फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजरा है। एक बार एक फिल्म में राजेश खन्ना जी ने ये डायलॉग बोला था, साहेब हमको माफ़ी दे दो। लेकिन आज हम ये कहते हैं इनकी तरफ से सरकार को कि साहेब इनके बारे में भी कुछ सोचिए।
ऐसा ना हो जैसे किसान फाइनेंशियल क्राइसिस से हर दिन आत्महत्या कर रहे हैं, हर रोज़ खबर आ रही है, हम अपने किसानों को तो नहीं बचा नहीं सके, लेकिन इन मुलाजमों को तो बचा सकें। ये कुछ नहीं चाहते, ये स्ट्राइक करना नहीं चाहते, लेकिन इतना ज़रूर चाहते हैं कि सरकार इन इनकी जायज़ मांगों को माने। डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा, Arth Parkash से।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।